नमस्कार दोस्तों, आज जानते हैं berubari Union Case kya hai. इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन के समय दो नेशन थ्योरी के तहत ब्रिटिश अधिकारी रेडक्लिफ को दोनों देशों के द्वारा बॉर्डर्स ड्रॉ करने के लिए बुलाया गया। तो उसने देखा पाकिस्तान को तो दो हिस्से में बांटना है, पूर्वी पाकिस्तान, पश्चिमी पाकिस्तान। तो उसके लिए ये थोड़ा सा मुश्किल काम था। एक समय तो ऐसा आया था उसने इस काम से क्विट यानी इसे नहीं करने की भी मांग की थी, पर उसने वो बाद में किया। दोनों जगह पर उसने जाकर देखा, पूर्वी पाकिस्तान के बॉर्डर्स पर और पश्चिमी पाकिस्तान के बॉर्डर्स पर उसने जाकर देखा तो उसके समझ में आया जो यहाँ पर के पुलिस थाने हैं उसे अगर मैं एक रेशा में जोड़ दूँ तो ये बॉर्डर्स हो सकती है। तो उसने अपने काम को आसान करने के लिए इन पुलिस थानों को एक साथ जोड़ दिया और उसका काम तो हो गया, जिसे हम आज रेडक्लिफ लाइन कहते हैं। इसके कारण कईयों की ज़मीन घर आधे पाकिस्तान में तो आधे भारत में चले गए। बाद में दोनों सरकारों ने मिलकर इसे तो सॉर्ट आउट कर लिया, पर एक गांव था बेरुबारी जो कि पहले भारत को दे दिया था पर लिखित तौर पर नहीं दिया था। अब हमें तो पता है पाकिस्तान आए दिन भारत से कुछ ना कुछ तो मांगता रहता है। तो उसने उन्नीस सौ बावन से बेरुबारी गांव को हमारा है उसे हमें दे दो ऐसी मांग करना शुरू कर दी। इस पर उस वक्त के हमारे प्राइम मिनिस्टर पंडित नेहरू जी और पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर ने निश्चित किया कि बेरुबारी गांव को हम आधा आधा बांट लेते हैं। पर इस मामले में पश्चिम बंगाल की जनता ने विरोध करना शुरू कर दिया। तो इस मामले में हमारे उस वक्त के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, जो कि पहले से ही एक स्ट्रांग और एक अच्छे नेतृत्व थे, उन्होंने इसमें हिस्सा ले लिया और आर्टिकल 143 का इस्तेमाल करके उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से परामर्श मांगा। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ आर्टिकल्स और अनुसूची का इस्तेमाल करके कुछ बातें बताई जो हम नीचे देख लेते हैं। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा सातवीं अनुसूची के चौदहवीं एंट्री का इस्तेमाल करके भारत दूसरे देश से समझौता कर सकता है। आर्टिकल दो सौ तिरपन का इस्तेमाल करके अंतर्राष्ट्रीय संधि के लिए संसद कानून बना सकती है। आर्टिकल 248 कहता है जो विषय राज्य, केंद्र या फिर समवर्ती सूची में नहीं है उस पर संसद अपना कानून बना सकती है। और आर्टिकल 368 का हवाला देते हुए कहा संसद घटना में संशोधन कर इसे कर सकती है। यानी सुप्रीम कोर्ट ने एक तौर पर कह दिया कि ये संसद इसे कर सकती है। इसके बाद 1960 में नौवीं घटना संशोधन के तहत पहली अनुसूची में बदल करवा के बेरुबारी हिस्से को पूर्वी पाकिस्तान को दे दिया गया, जो कि आज बांग्लादेश का हिस्सा है। तो दोस्तों, अगर आपको इसमें कोई समस्या है या फिर आपके कि इस पर क्या विचार है ये मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें। जय हिंद दोस्तों।